नमस्कार मैं हूं अंतुल सिंग और आप देख रहे हैं पुर्वांचा लेक्स पेक्स न्यूस का वेपोर्टार आसमगर की तमाम छोटी बड़ी ख़बरों से उपर होने कि आप देखते रहे हमारे वेपोर्टार पुर्वांचा लेक्स पेक्स न्यूस हाइटेक होती हुए जमाने में भी लोग अंदविश्वास का दामन नहीं छोड़े ताज़ा मामला जिले के मुबार्ख पुर्थाना छित के अवाउं गाउं का है जहां एक युक्ति की सर्फ दन्स से मौत हो गई परजन दास असकार के लिए लेकर जा रहे थे कि तभी चमतकार का दावा करने वाली एक युक्ति सो को वहां से नीचे उत्रवा कर मृत्का को जिंदा करने का दावा किया करी 5 घंटे तक हाई वोल्टेज ड्रामा चलता रहा लेकिन कोई चमतकार नहीं हो सका इस बेच पुलिस मौके पर पहुची और जाड़ पुक के नाम पर चमतकार करने वाली युक्ति को भिरासत में ले लिया मुबारपूर के अमाव गाउं में साप ने गीता राजवर नामक युक्ति को दस लिया परिजन लेकर जिलास्पताल पहुचे तो चित सको ने उसे मृतक घोषित कर दिया परिजन सौप को लेकर घर पहुचे और दासंसकार के लिए ले धा रहे थे कि वजार में एक उक्ति मिली और दवा किया कि वो मृतका को जिन्दा कर सकती है परिजन भी उसकी बात में आ गए वो नसरुद्दीन पुर इस्तित प्रात्मिंग विद्याले में लड़की के सव को रखकर चारों तरफ गोला बनाया और घूम घूम कर मंतुप्चार करने लगी लेकिन 5-6 गंटे बीद जाने के बाद भी लड़की जिन्दा नहीं हुई इस दोरान मौके पर पहुची पुलीस और मृतक लड़की के सव को कबजे में लेकर पोस्टमाटम के लिए भीज दिया वहीं जाड़ कुक कर चमतकार करने वारी लड़की हिरासत में ले लिया और पूस्टाच कर रही है स्पी सिटी सेलेनलान ने बताया कि एक उक्ती की साफ के काटने से मौत हो गई बगल के गाउं असोना की रहने वाली गोबरी वह उसकी पुत्री के द्वारा लोगों को ये अंदर विस्वास फलाए गया कि वह मृत ब्यक्ती को जिंदा कर देंगे इस मामले में मा और बेटी को आवसदी वह चमतकारिक आंदिनियम 1954 के ताहित मुकादमा दर्जखर कर लिया गया ग्राम अबाव थाना मुहरतपुर में एक 20 साल की युवती की मृतिव साफ के काटने से हो गई थी बगल के गाउं असोना के गोबरी और उसकी पुत्री द्वारा लोगों ये अंदर विश्वास फैलाए गया कि वो मृतिका को जिन्दा कर देंगे और उसका झारफू का काम प्रारम कर दिया पुलिस को ये सूचना लगने पर पुलिस के द्वारा दौनों की गिरिफतारी करी गई है और ओश्रदी और जमतकारिक उप्चार अधिनियम 1954 के तरफ मुकर्मत दर्ज किया गया है श्रीगी दोनों को न्याला के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा को हमारी ख़बर पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए